So first of all very good evening guys. तो गाइस आज जो मैं टॉपिक कवर करने जा रहा हूँ वो एज यूजुअली रहेगा आईटीबीपी कांस्टेबल ट्रेड्समैन एग्जामिनेशन के बारे में। तो गाइस काफ़ी सारे इंफॉर्मेशन मुझे सोर्सेज से पता चल रहा है कि कुछ बच्चे हैं जो एक मेजोरिटी के तहत चल रहे हैं और उनका कोशिश ये है कि इसका जो आईटीबीपी एग्जाम है वो सौ नंबर का हो जाए। तो इसके ऊपर मैं आज कुछ अपने राय देने जा रहा हूँ, बिल्कुल लॉजिकल और बिल्कुल ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन दूँगा विद प्रूफ। ठीक है, तो प्लीज वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। आई होप सो आपको एक वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन मिलेगी। ठीक है, तो गाइस सबसे पहले बच्चों का जो डाउट आ रहा है और जो बच्चे जो जिसके बच्चे मांग कर रहे हैं, ठीक है, मतलब मेजोरिटी वाले बच्चे मांग कर रहे हैं, यानी कि ज्यादा बच्चे मांग कर रहे हैं कि जो एग्जाम जो होगा वो उसको सौ नंबर का किया जाए, यानी कि जो ट्रेड टेस्ट के जो नंबर है उसे हटाकर सीधा एक एग्जाम लिया जाए जो कि सौ नंबर का हो। तो दोस्तों आपकी ये डाउट ये डाउट स्पेशली मैं क्लियर करने जा रहा हूँ आज इस वीडियो के माध्यम से। आई होप सो आपको सारा का सारा डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे एक लॉजिकली वे में। और अगर आपको मेरी वीडियो नहीं पसंद आती तो आप डिसलाइक कर सकते हो, मुझे उसको कोई फर्क पड़ता भी नहीं है। ठीक है, आप चाहे मेरे को एक लाइक दो या चाहे आप हजार डिसलाइक दो, मेरे लिए वो बराबर है। मैं लाइक पहली बात गिनता भी नहीं हूँ और लाइक से पता चलता भी नहीं है कि आपने इसको पसंद किया या नहीं किया है। ठीक है, आपको बात समझ आनी चाहिए, दैट्स इट. तो बात मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। तो गाइस सबसे पहले मैं इसको अगर जूम इन करूं, ये मेरा थंबनेल है, ठीक है, और थंबनेल के बेस पे ही मैं ये वीडियो बनाता हूँ। मेरा कोई ऐसा नहीं है कि मैं थंबनेल कुछ और और अंदर कुछ और होता है। दोस्तों आप यहाँ पे देख रहे हो कि लिख रखा है मेरिट लिस्ट, ठीक है, merit list in each category यानी कि general, S C, S T, OBC और ex serviceman will be drawn on the basis of marks obtained by the candidates in the professional trade test and written test while calculating combined marks. यानी कि दोस्तों जो मेरिट बनेगी आपकी वो बनेगी trade test plus written examination के बेस पे। ठीक है, ये ऑफिशियली वेबसाइट पे जब इसका नोटिफिकेशन रिलीज किया गया था तो उस नोटिफिकेशन की दोस्तों मैंने क्लिप यहाँ से क्रॉप करके आपको बताना चाह रहा हूं मैं। और दोस्तों इसका जो जो ये रहेगा, आ, मैं बताऊं वेटेज, वो रहेगा सिक्सटी परसेंट वेटेज रहेगी आपकी रिटन टेस्ट की एंड फोर्टी परसेंट वेटेज रहेगा आपका ट्रेड टेस्ट का, यानी कि ट्रेड टेस्ट का। ठीक है, तो गाइस आई होप सो आप समझ रहे होंगे, right. And on the basis of merit candidate shall be shortlisted for the detailed DME. Okay, I hope so आपको ये भी समझ आ गया होगा। मैं हिंदी में इसको विस्तार पूर्वक समझाता हूं कि जो मेरिट लिस्ट बनेगी वो आपकी बनेगी trade test plus written test के मार्क्स को जोड़कर। ठीक है, अगर आप कहते हो कि सिर्फ रिटन एग्जाम हो सौ नंबर का और इस और इस ट्रेड टेस्ट को खारिज किया जाए तो ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता। पहली बात, अगर आप इसको कोर्ट केस भी करोगे ना इस मुद्दे के लिए कि इसका सौ नंबर का पेपर करवाओ तो वो होना इम्पॉसिबल है दोस्तों, क्योंकि नोटिफिकेशन में पहले से ही मेंशन किया गया था कि ये होगा। इन दोनों के बेसिस पे आपका एग्जामिनेशन रिजल्ट आपका जो घोषित किया जाएगा, मेरिट बनाई जाएगी, trade test plus written examination.
आप इसको कोर्ट में लेके जाओगे, फ़िलहाल फालतू में ये, ये जो एग्ज़ाम है ये खिंच जाएगा, बच्चों की एज खत्म हो जाएगी और एट द एंड आपको हार का सामना करना पड़ेगा। तो इससे बेटर ये है कि जो ऑफिशियली डॉक्यूमेंटेड दे रखा है ये नोटिफिकेशन में, ठीक है। तो दोस्तों यही इसी के बेस पे काम चलेगा। कोई भी WRITTEN TEST 100 नंबर का नहीं होगा, 50 नंबर का ही WRITTEN TEST रहेगा। आप जिस बात की मांग कर रहे हो वो मांग पूरी कभी नहीं हो सकती है। मैं चैनल मैं लिख के दे सकता हूँ आपको दोस्तों, और ये चीजें चेंज नहीं की जा सकती हैं। वैकेंसीज को चेंज किया जा सकता है दोस्तों, क्योंकि वैकेंसी में बिल्कुल क्लियरली मेंशन किया जाता है कि द वैकेंसीज आर टेंटेटिव, यानी कि वैकेंसीज में भी इंक्रीज और decrease depending upon the availability, depending upon the slots, right. तो गाइस इस तरह की चीजें हैं ये, ओके। और दोस्तों ये जो मेरिट लिस्ट वाला जो आइकन ये लिख रखा है ये पूरा का पूरा फिक्स है, इसमें कोई भी बदलाव नहीं आएगा। कोई बच्चा कहता है इसमें बदलाव हम करेंगे, हम कोर्ट केस करेंगे, तो इससे कुछ नहीं होने वाला है, एक निराशा ही आपके हाथ में लगने वाली है। और दोस्तों मैं इसका समर-, समर्थन भी नहीं करता हूँ। मेरे हिसाब से WRITTEN TEST 50 नंबर का ही होना चाहिए, लेकिन पूरी पारदर्शिता से, पूरी ट्रांसपेरेंसी से, कोई धांधली नहीं होनी चाहिए, चाहे ऑफलाइन हो चाहे ऑनलाइन हो, कोई भी धांधली नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ये ऑफिशियल नोटिस था एडवर्टाइजमेंट का, ठीक है। पैरा नंबर 13 में आप जाके खुद भी चेक कर सकते हो दोस्तों। तो आपका जो WRITTEN TEST है वो 50 नंबर का ही रहेगा, कोई 100 नंबर का चेंज नहीं होगा। चाहे आप कोर्ट में जाओ, हाई कोर्ट में जाओ, सुप्रीम कोर्ट में जाओ, सेशन कोर्ट में जाओ, किसी भी कोर्ट में जाओ, आपकी इस बात पे नहीं मानी जाएगी दोस्तों, क्योंकि जो भी होता है as per the administrative, as per the, uh, board members के तहत ही होती हैं। जो डिमांड होती है फोर्स की उसके बेस पे ही इस तरह की चीजें लिखी जाती हैं, ठीक है। तो मैं आपसे अनुरोध करूँगा तो प्लीज ऐसे चक्करों में ना पड़े। कोई अगर आपको बोलता है कि हमें पैसे दो या हमारा साथ दो, हम कोर्ट केस करेंगे, हम 100 नंबर का पेपर करवाएँगे, तो प्लीज साथ ना दे दोस्तों, क्योंकि ये चीजें चेंज नहीं हो सकती हैं। और अगर आप साथ देना चाहते हो तो जी सदके दें, पर हा-, अंत में आपको हार ही आपके हाथ में लगने वाली है। आप लूज कर जाओगे, फालतू में खिंच जाएगा और बददुआएँ मिलेंगी बच्चों से, ठीक है। तो प्लीज इस चीजों में ना पड़े, एग्जाम आपका 50 नंबर का ही होगा। I hope so आपको समझ आ रहा होगा दोस्तों। और अगर आपको समझ नहीं आता है तो आप डिसलाइक कर सकते हो। मुझे पहले भी, मैंने आपको पहले भी बताया था कि मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है आपके डिसलाइक या डिस-, या लाइक करने से। मुझे ये फर्क पड़ता है कि आपको बात समझ आनी चाहिए, ठीक है। और आपको अगर बात समझ नहीं आती है दोस्तों तो मुझे बहुत ही बुरा लगता है, क्योंकि मैं यहाँ पे बिल्कुल जेन्युइन ऑथेंटिक बात करता हूँ। मेरा चैनल दोस्तों लगभग 2 साल होने वाले हैं और 30,000 सब्सक्राइबर्स हैं। अगर मैं झूठ बोल के फरेब करके अगर आपसे करता तो मैं भी 1 लाख सब्सक्राइबर भी पा सकता था, जैसे काफी कुछ यूट्यूबर्स करते आ रहे हैं, उनका नाम मैं नहीं लेना चाहूँगा। आप समझदार हो, आप मुझसे ज्यादा समझदार हो, ठीक है। तो गाइस ये बात थी, तो इसका एग्जाम 50 नंबर का ही होगा। अगर आपके मन में डाउट आ रहा है तो उसको निकाल दें, सब लफाजी है, फालतू में अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो, अपना ध्यान दो, समय कम बचा है एग्जाम को, आप फालतू के चक्करों में पड़ रहे हो, तो प्लीज ध्यान दो अपनी स्टडीज को। और कुछ भी इन्फॉर्मेशन चाहिए कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। मैं भी पढ़ता हूँ, चलो बाय।